Menopause की हम अगर बात करते हैं तो महिलाओं का जवाब रहता है कि अब पीरियड्स आना कम हो हो के धीरे धीरे बंद हो जाएंगे, पीरियड्स इरेगुलर हो जाएगा और प्रेगनेंसी के चांसेस कम हो, ख़त्म हो जाएंगे। तो नमस्ते दोस्तों, मैं doctor Deepika Mundada, physician from Nashik, आज आपके साथ Menopause और स्पेशल केयर के बारे में डिस्कस करना चाहती हूँ। Menopause मेडिकली हम बोलते हैं कि लगातार एक साल तक अंडा बनना बंद हो गया है, इसकी वजह से प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन हार्मोन्स कम हो गए और आपके एफएसएच हार्मोन बढ़ने लगे हैं। ये मेडिकल डेफिनेशन ऑफ Menopause है। परंतु Menopause एकदम से एक साल में नहीं होता, ये एक स्लो ट्रांजिशन प्रोसेस है। मतलब ये 45 की उम्र से स्टार्ट होकर 55 की उम्र तक ये रह सकती है। हार्मोन्स एक दिन में बदलते नहीं है, मतलब बॉडी में चेंजेस, मूड में बदलाव एक दिन में नहीं आने वाले हैं। और जिन लोगों को 40 से पहले Menopause आ रहा है उन्हें केयरफुल रहना चाहिए, उससे हम बोल देते हैं प्री मेच्योर Menopause। और जब भी प्री मेच्योर Menopause आता है आपको हार्ट डिसीज़ का खतरा बढ़ जाता है, इसमें आपको हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी की ज़रूरत पड़ती है। Menopause के कारण क्या-क्या आपकी बॉडी में इफेक्ट आएंगे? डेफिनेटली स्किन, हेयर, मूड का बदलना, स्विंग होना, इरिटेबिलिटी होना, थकावट आना। लेकिन मेडिकली मैं सजेस्ट करूंगी बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो हॉट फ्लैशेस, हार्ट डिसीज़ और हड्डी और बोन्स का कमज़ोर होना, मसल्स का कमज़ोर होना। हॉट फ्लैशेस मतलब एकदम से आप सब रूम में बैठे हुए हैं, अच्छा ठंडा माहौल है और महिलाओं को Menopause के दौरान एकदम से पसीना आता है, ठंडा पसीना जिसमें घबराहट भी होती है और पसीना भी आता है और रेडनेस आ जाता है। इससे घबराना नहीं है। इसके लिए हम बोलते हैं कि एक छोटा पंखा साथ में रखेंगे, पतले कपड़े रहेंगे और ठंडी चीज़ों का सेवन करेंगे, गर्म चीज़ें, मसालेदार चीज़ों के सेवन से बचेंगे। ये समय के साथ रिजॉल्व हो जाता है। कुछ लोगों को अगर प्रॉब्लम दे रहा है लंबे समय तक तो उसके लिए हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी दी जाती है। दूसरा एक प्रॉब्लम है कमजोरी होना, बोन हेल्थ एकदम से कमज़ोर हो जाती है, बोन्स में ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है और फ्रैक्चर का रिस्क एकदम से बढ़ जाता है। तो बोन्स, बोन्स को, हड्डियों को और मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए कैल्शियम, दूध, vitamin D, bone mineral density test और एक्सरसाइज, हाई प्रोटीन डाइट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा होता है महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा हार्ट डिसीज़ 50 की उम्र के पहले बिल्कुल ही कम होती है, लेकिन जैसे ही Menopause आता है प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन लेवल कम हो जाते हैं जो कि प्रोटेक्टिव हार्मोन है और हार्ट डिसीज़ का खतरा पुरुषों के बराबर पहुंच जाता है। तो यही समय है जब उन्होंने अपने हार्ट का स्पेशल केयर करना है, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, एक्सरसाइज, खान पीनों में बदलाव और रेगुलर हेल्थ चेकअप पे आप ध्यान दीजिए। Menopause को जितना लेट हो उतना अच्छा। क्यों? क्योंकि डेफिनेटली आपके बॉडी के हेल्थ के लिए अच्छे हार्मोन्स आपके लिए अच्छा है। तो लेट कैसे करना? Menopause को हम लेट करते हैं, कुछ स्टडीज़ बताती है जो महिलाएं शुरू से अपने लाइफस्टाइल के लिए सतर्क रही है, लाइफस्टाइल मतलब खाना पीना, सही एक्सरसाइज, फास्ट फ़ूड से बचना, मैदे से बचना, तलन से बचना, उन लोगों को Menopause लेट आया है। स्मोकिंग, अल्कोहल को अवॉइड करना, टोबैको को अवॉइड करना और शांतिपूर्वक ज़िंदगी, स्ट्रेस फ्री लाइफ जीना। तो अच्छा Menopause, अच्छी लाइफस्टाइल, अच्छा हेल्दी रहने के लिए एक्सेप्ट the Menopause. इसमें एक और प्रॉब्लम आ जाती है जो है वजाइनल ड्राइनेस, उसके लिए एस्ट्रोजन रिप्लेसमेंट थेरेपी आपको डॉक्टर्स दे सकता है और थोड़ा सा सेक्सुअल कंडीशन में इंटरेस्ट कम हो जाता है जो कि स्लोली सेट हो जाता है। तो मेरे लिए एज ए फिजिशियन इंपॉर्टेंट चीज़ें है हार्ट डिसीज़ का बढ़ना और हड्डी कमज़ोर होकर फ्रैक्चर होना, जिसके लिए मैं चाहती हूँ, क्योंकि मेरे पेशेंट को अगर फ्रैक्चर होता है तो उसे डायबिटीज़ बढ़ने लगती है क्योंकि एक्सरसाइज का समय कम हो जाता है। तो be healthy, be fit. Thank you so much.